Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। तो आप सब कैसे हैं, आपका हालचाल पानी कैसा है? आई होप, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि बहुत बढ़िया होंगे। आज आपने दिन अपना बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। वीकेंड है, एंजॉय करिए, पर एंजॉय करने के साथ साथ अपन लोगों को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि नीट जो है वो एक बहुत ही एक्सटेंसिव, बहुत ही वास्ट सिलेबस होता है इसका। और जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों, वो अभी आपको देखने में, सुनने में, समझने में बहुत आसान लग रहा होगा, पर एक्चुअली वो आसान नहीं है, क्योंकि we have to study almost ten to eleven phylums. और अगर हम ग्यारह फाइलम पढ़ने जाएंगे तो आपको भी पता है कि वर्क पाइलॉन होता जाता है, और एक साथ जब ग्यारह फाइलम हम लोग पढ़ेंगे ना तो हमको समझ में नहीं आएगा। तो एक एक फाइलम जिस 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 दिन मैं आपको पढ़ाते जाती हूँ वो आप पढ़ते जाइए, उसको याद करते जाइए, उसके प्रॉपरली नोट्स बनाते जाइए, जैसा मैं लिख रही हूँ वैसे ही नोट्स बना लीजिए आप, और फिर उसको रिवाइज करिए। हमेशा ये याद रखिए कि एक ही बुक, मतलब बहुत सारी बुक को एक बार पढ़ने से अच्छा है एक ही बुक को बार बार पढ़िए। आपने इतने सारे यूट्यूब पढ़ाने वालों को देखा होगा, उन्होंने आपको बताया भी होगा, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ, पर अगर नहीं भी पढ़ाया है तो ये बात समझ लीजिए कि किसी भी एक बुक को बार बार पढ़ना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है नीट में, बजाय इसके कि पाँच सौ ले लिए उसको एक एक बार पढ़ें। इससे कंफ्यूजन भी हो जाता है बहुत ज़्यादा और कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो इस वास्ट सिलेबस को हमने रोज़ रोज़ पढ़ना है, ये अपने दोस्तों को भी बताइए ताकि उनके लिए भी चीज़ें आसान हो सके। I know कि कंपटीशन आपके लिए बढ़ जाएगा, पर जितना ज़्यादा आप ग्रुप स्टडी करेंगे उतना ज़्यादा डिस्कशन होगा, उतने ज़्यादा डाउट्स निकलेंगे, और जितना ज़्यादा डाउट्स निकलेगा उतना ज़्यादा एग्जामिनेशन जल्दी क्लियर होगा। तो आज के लिए इतना फंडामेंटल क्लियर है, आज के लिए इतना लेक्चर काफ़ी है ना, तो चलो शुरू करते हैं आज का ओरिजिनल लेक्चर। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको क्या पढ़ाया था बेटा, ये अपन लोग थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लें क्या? हाँ कर लीजिए मैडम, आपका मन है तो कर ही लीजिए आप, ठीक है। सो लास्ट क्लास में मैंने आपको Coelenterata फाइलम शुरू कर दिया था, जिसमें मैंने उसकी डिस्कवरी बताई थी आपको। फिर मैंने आपको बताया था कि Coelenterata को Coelenterata क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनके पास सेंट्रल में एक कैविटी होती है जिसका नाम होता है सीलेंट्रॉन। इसे हम गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। स्पॉन्जेस में जो कैविटी होती है उसको स्पॉन्जोसील कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो कैविटी होती है इसको हम कहते हैं सीलेंटेरॉन या गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, ठीक है। उसके बाद इसका नाम Cnidaria क्यों है, इसका नाम Cnidaria बहुत सारे लोग बोलते हैं, Cnidaria भी बोल देते हैं। तो इनका नाम Cnidaria या Cnidaria क्यों है बच्चों? इनका नाम Cnidaria इसलिए है क्योंकि इनके पास एक स्पेशल टाइप की सेल होती है जिसका नाम होता है नीडोसाइट। नीडोसाइट के अंदर एक स्पेशल अपैरेटस होता है जिसका नाम होता है निमेटोसिस्ट, और इस निमेटोसिस्ट के अंदर होता है टॉक्सिन जो कि होता है हिप्नोटॉक्सिन। तो ब्लू आइज हिप्नोटाइज तेरी कर दी है मैंने बहुत ज्यादा, तो ये क्या करेगा, किसी भी शिकार को हिप्नोटाइज कर देगा, वो धीरा हो जाएगा, स्लो हो जाएगा और इसको गपक कर खा लेंगे, ठीक है।
ओके, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि नीडोलॉजी, शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट में मैंने आपको बताया था the branch of biology which deals with the Cnidaria और the Coelenterata is called as nidology. और अगर यहाँ सी हटा दिए तो कौन सा study, the study of birds nest, ठीक है। तो सी हटा दोगे तो नीडोलॉजी हो जाएगा, ओके। और ये वाला nidology with C, okay. Habitat की बात करें तो ये एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, पर एक्सक्लूसिवली में कुछ एक्सेप्शन है इनका। हाइड्रा, हाइड्रा जो है ये फ्रेश वाटर जो है सिलेंट्रेट है। उसके बाद ये मांसाहार, अब समुंदर में रहकर कोई शाकाहारी हो जाए बच्चों तो फिर तो ये भगवान ही के भरोसे है। तो ये कार्निवोर्स होते हैं, ये अपने छोटे जीवों को खाते हैं, छोटे प्रोटोजोन्स को खाते हैं, ठीक है। ये फिक्स्ड हो सकते हैं और ये फ्री फ्लोटिंग भी हो सकते हैं। फिक्स्ड कौन होता है? फिक्स्ड में मैंने आपको एग्जाम्पल किसका बताया था? मैंने आपको कोरल्स का एग्जाम्पल बताया था, ठीक है। उसके बाद, अ, जो है तो, अ, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल मैं आगे बताने वाली हूँ। फ्री फ्लोटिंग जो होते हैं जैसे कि यूरेलिया और एलिया, यूरेलिया कह दीजिए, Aurelia are the free floating organism, जिसको आप जेलीफिश के नाम से भी जानते हैं, जो कि मैंने दोनों इमेजेस भी लगाई थी। फिर मैंने आपको बताया कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है tissue level of organisation, division of labour पाया जाता है। They have different types of tissue for the performance of different type of functions. आई बात समझ में? ठीक है। तो इनके पास अलग-अलग प्रकार के टिश्यूज होते हैं जो कि अलग-अलग प्रकार का फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो मेरे लाल सिमेट्री कैसी होती है? सिमेट्री होती है इनकी रेडियल सिमेट्री, ठीक है। जर्म लेयर कितना होगा? डिप्लोब्लास्टिक, एक्टोडर्म और एंडोडर्म होता है। इसको हम एपिडर्मिस और गैस्ट्रोडर्मिस भी कह सकते हैं, ठीक है। नाउ अच्छा, डिप्लोब्लास्टिक अपन ने स्पॉन्जेस में क्या कहा था आउटर लेयर को? पिराकोडर्म, और अंदर वाली को क्या कहा था? कोएनोडर्म। इनके बीच में एक जिलेटिनस मटेरियल होता है जिसको अपन क्या कहते हैं? मीजोग्लिया, जो कि इनके पास भी प्रेजेंट होता है। सिलोम, सिलोम होगा क्या? जिनके पास भी दो लेयर होती है उनके पास सिलोम नहीं होता है, ठीक है। तो ये हाइड्रा है जो कि, अ, बहुत ज्यादा, अ, ग्रीन कलर के भी हो सकते हैं। So there are so many types of species of hydra, okay. Now body wall में फिर मैंने आपको बताया था कि बॉडी वॉल में जो आउटर लेयर होती है उनके पास विभिन्न विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं। So there are seven types of cells present into the outer layer of the Coelenterata, जिसमें मैंने आपको बताया था ये वाली सेल्स। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो सेल का इवोल्यूशन हुआ है वो है एपिथेलियो मस्कुलर सेल। कौन सी सेल बच्चों? Epithelio muscular cell. Let me write this with the red colour, red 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 colour. So epithelio muscular cell जो है वो एक्चुअली यहीं से इवोल्यूशन हुआ है, तो इनको हाइड्रो प्रोपल्शन मूवमेंट में, ठीक है, और चलने फिरने में मदद करते हैं, ठीक है। So there are seven types of cells present into the outer layer of the Coelenterata. नाम याद कर रहे नहीं रहेगा तो भी कोई टेंशन नहीं है। And there are five types of cell present into the internal layer of the Coelenterata और द गैस्ट्रोडर्मिस, और इन दोनों के बीच में क्या प्रेजेंट होता है? मीजोग्लिया, ठीक है। फिर ये मैंने आपको इमेज बताई थी, देखिए ध्यान से, ये इमेज मैंने आपको बताई थी, प्रॉपरली एक्सप्लेन की थी, ठीक है।
तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। बहुत सारे लोगों ने ये इमेज लगाई हुई है पर प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं किया गया है, ठीक है। मैंने आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन किया है कि कैसे क्या कहानी होती है, आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। फिर अपन ने खत्म किया था लास्ट पॉइंट में मेरे लल्ला स्केलेटन पे। किस पे खत्म किया था बेटा? स्केलेटन पे खत्म किया था। इनके पास कैल्शियम कार्बोनेट का स्केलेटन होता है, पर कुछ ऐसे भी एग्जाम्पल है जैसे कि जेलीफिश, इनके पास स्केलेटन नहीं होता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम लोग जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं क्या है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम और बॉडी प्लान, ठीक है। तो इनका बॉडी प्लान होता है मेरे बच्चों ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। कैसा होता है? ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। और आपको पता है कि ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान का मतलब क्या होता है? ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान का मतलब होता है only one opening is present into the body. आई बात समझ में? सो, इनके पास ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है। इसका मतलब ये कि बॉडी एक तरफ से क्लोज है और एक तरफ से बंद है, मतलब they have mouth but they don't have anus. Okay, now तो डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है भैया? डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है? इनकम्प्लीट होता है, ओनली माउथ इज प्रेजेंट. और इस माउथ को हम लोग क्या कहते हैं? हाइपोस्टोम। हाइपो का मतलब ऊपर और स्टोमा का मतलब माउथ, ठीक है। नाउ डाइजेशन देख लीजिए कैसा है। इनका डाइजेशन इंट्रा और एक्स्ट्रा सेलुलर दोनों डाइजेशन होता है। इनका पहले जो डाइजेशन होता है वो होता है एक्स्ट्रा सेलुलर और उसके बाद जो डाइजेशन होता है वो होता है इंट्रा सेलुलर, ठीक है। सो इंट्रा और एक्स्ट्रा दोनों सेलुलर डाइजेशन होता है। इंट्रा सेलुलर जो डाइजेशन होता है वो होता है फूड वैक्यूल में और एक्स्ट्रा सेलुलर जो डाइजेशन होता है वो होता है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में, ठीक है। तो ये कैसे होता है मैं आपको बताऊं कि पानी के माध्यम से भोजन अंदर आता है, ठीक है, ओके। उसके बाद गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी उसे चर्न करती है फर्दर डाइजेशन के लिए, ये इंट्रासेलुलर या फूड वैक्यूल में जाते हैं। और फूड वैक्यूल में अगर कोई डाइजेशन हो रहा है तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं मेरे बच्चों? इस प्रोसेस को आप कहते हैं फैगोसाइटोसिस। क्या कहते हैं? फैगोसाइटोसिस, ठीक है। तो इंट्रासेलुलर डाइजेशन कहां पर होगा? इंट्रासेलुलर डाइजेशन होगा आपके फूड वैक्यूल में या सेल के अंदर। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन कहां पर होगा? एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन होगा इनकी सेंट्रल हॉलो कैविटी में, जिसका नाम होता है coelenteron. So first food cavity में आएगा, then it will churn and then it will go for the go for further digestion into the cell और फूड वैक्यूल, ठीक है। नाउ एसटीसी पॉइंट देखिए, शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, क्योंकि आपने ये देख लिया है कि डाइजेशन तो इनके पास होता ही है, ठीक है, पर ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। या हम ये सोचते हैं कि डाइजेशन है तो बेचारा सब डाइजेस्ट कर सकता है, अब पर ऐसा नहीं होता। इनके पास डाइजेशन सबका हो सकता है but they don't have ability to digest the amylase, ठीक है। What is the amylase? ठीक है, एमाइलेज, ठीक है, एमाइलेज बोल रही हूँ, they don't have ability to digest the starch, ठीक है, एमाइलेज इज एंजाइम, ठीक। तो स्टार्च क्या होता है? एक स्टार्च एक पॉलीसैकेराइड है। व्हाट इज द स्टार्च बच्चों? स्टार्च इज अ पॉलीसैकेराइड, ठीक है। पॉलीसैकेराइड का मतलब क्या होता है? पॉलीसैकेराइड का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स शुगर, ठीक है। It is a polymer of the glucose, okay. So they don't have ability to digest the starch because they don't have amylase which is the starch digesting enzyme, ठीक है। सो ये आपको समझ में आया which type of digestion is present, which type of body plan is present, which type of digestive system is present and what is the procedure of digestion into the Coelenterata. समझ में आया? कोई जल्दी तो नहीं हो रहा है? तो मेरे ख्याल से इतनी बातें तो आपको क्लियर हो गई होंगी, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं हुआ होगा। तो ये हो गया अपना बॉडी प्लान, ये हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम और ये हो गया प्रोसेस ऑफ डाइजेशन, ठीक है। और ये हो गया शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट। चलो अब आ जाओ अंदर, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो यहाँ पे दिया भी हुआ है, मैंने डाइजेशन का एक इमेज लाया है। तो इन्होंने डैफनिया नाम की एक वाटर फ्लिया को खाया थ्रू द माउथ, खा लिया इनने, टेंटिकल से इनने पकड़ा और माउथ से गपक लिया, ठीक है, गप, ठीक है, खाया। खाना कहाँ पर आया? खाना आया गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में। खाना कहाँ आया बेटा? खाना आया गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में आ गया खाना। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, उसके बाद कैविटी में क्या होगा? अभी this digestion is extra cellular, उसके बाद क्या होगा? इसको चर्न कर देगी gastrovascular cavity, this is extra cellular digestion. उसके बाद क्या होगा? आपको पता है कि अंदर वाली सेल को अपन क्या कहते हैं, मैं तुम्हें दिख रही हूँ, अरे नहीं भी दिख रही हूँ मेरे लाल, तो बस इतना देखो कि अंदर वाली सेल को अपन लोग क्या कहते हैं, अंदर वाली सेल को अपन कहते हैं कोएनोडर्म। कौन सी डर्म? कोएनोडर्म, ठीक है। और बाहर वाली को क्या कहते हैं, ठीक है, अरे यार हाँ, तो अब आपने क्या देखा, कोएनोडर्म हम पॉरीफेरा पे क्यों आ गए भैया? वही मैं सोच रही हूँ कि कुछ तो चल रहा है। अंदर वाली कौन सी होती है? गैस्ट्रोडर्मिस, ठीक है। अंदर वाली कौन सी होती है? अंदर वाली इज द बच्चों गैस्ट्रोडर्मिस, ठीक है। ये चमत्कारी बोर्ड भी ना कभी-कभी ऐसा काम करता है कि हमको समझ में ही नहीं आता कि हम करें क्या। तो ये चमत्कारी बोर्ड ने लिखा कि अंदर वाली layer is the gastrodermis and outer layer को आप क्या कह दो भैया, आउटर लेयर को जो मन है कह दो, आउटर लेयर को एपिडर्मिस कह दो, कोई टेंशन नहीं है। तो अंदर वाली जो लेयर होती है बच्चों, इसमें छोटे-छोटे प्रोजेक्शंस होते हैं, छोटे-छोटे बाल लाइक अपीयरेंस होते हैं, जिनको हम फ्लैजिला कह देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो डाइजेस्टिव फूड मटेरियल जो कि इस कैविटी के अंदर है, टूटा हुआ है, इसको आप किसको दोगे? इसको आप सेल को दोगे। सेल के अंदर आया, फिर ये किसके अंदर आ गया? ये फूड वैक्यूल के अंदर आ गया, फूड वैक्यूल के अंदर डाइजेशन होगा। तो ये फूड पार्टिकल है, ये इंगल्फमेंट ऑफ फूड है, इस तरीके से खाना अंदर जा रहा है और उसके बाद खाना फूड वैक्यूल में पहुंच गया। So the first step of the digestion will be the extracellular and after this it will convert into the intracellular, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं है ना इसमें? अरे छोटा सा तो पॉइंट डील किया अभी तक। चलो आ जाओ। अब अगर तुम बात करते हो किसकी, अगर तुम बात करते हो बच्चों रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन की, ठीक है, अगर हम किसकी बात करते हैं, अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन के लिए, तो क्या इनके पास नाक है, क्या इनके पास फेफड़ा है, क्या इनके पास डायफ्राम है, रिबकेज है? कुछ नहीं है लाल, कुछ नहीं है मेरे बेटे, कुछ नहीं है। इनके पास ना तो कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम है और ना ही कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम है। इनका एक्सक्रीशन जो है और रेस्पिरेशन दोनों इनकी जनरल बॉडी सरफेस से होता है, by the process of what, by the process of diffusion, ठीक है। तो इनका जो एक्सक्रीशन और रेस्पिरेशन होता है वो डिफ्यूजन प्रोसेस से होता है, ठीक है। और ये क्योंकि, अ, अम-, अ, पानी में रहते हैं, so they can afford to be ammonia, excretion of ammonia, ठीक है। तो ये अफोर्ड कर सकते हैं क्योंकि अमोनिया को निकालने के लिए हमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। अमोनिया एक जहरीला प्रोडक्ट होता है जिसे निकालने में हमें खूब सारा पानी चाहिए पड़ता है, ठीक है। सो ये कैसे होते हैं बच्चों, ये होते हैं ammonotelic. They can afford, uh, the excretion of ammonia because they, uh, ex-, they are exclusively aquatic, okay, पानी में रहते हैं। अब हम लोग बात करें रेस्पिरेशन की। तुमने पॉरीफेरा में किसी भी प्रकार का रेस्पिरेशन देखा था क्या? अब कुछ लोग सोच रहे होंगे देखा था क्या, देखा था क्या, देखा था क्या, अरे नहीं देखा था, ठीक है। पॉरीफेरा में किसी भी प्रकार का कोई रेस्पिरेशन नहीं होता। उसी तरीके से Coelenterata में भी किसी भी प्रकार का कोई रेस्पिरेशन नहीं होता है। आई बात समझ में? नाउ Coelenterata में नर्वस, अ, अ, सिस्टम, अगर मैं नर्वस सिस्टम की बात करूं, Coelenterata में नर्वस सिस्टम एग्जैक्टली सिस्टम नहीं होता, ठीक है, मतलब तुम्हारे जैसा ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड ये सब नहीं होता। पर अगर मैं, अगर आपसे कोई पूछे कि इवोल्यूशन कहाँ से शुरू हुआ, they don't have well developed nervous system. Porifera में तो किसी भी प्रकार का नहीं है, पर इनके पास वेल डेवलप्ड नहीं है। पर अगर मैं बात करूं किसकी बच्चों, अगर मैं बात करूं इवोल्यूशन की, अगर मैं किसकी बात करूं, अगर मैं बात करूं इवोल्यूशन की, तो यहाँ से ही आपके नर्वस सिस्टम का इवोल्यूशन शुरू होता है, जो कि शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट में लिखा भी हुआ है कि evolution of nervous system started from the Coelenterata, ठीक है। इनके पास वेल डेवलप्ड नहीं है, मैं पहले भी बोल रही हूँ, पर दे हैव समथिंग, ठीक है, they have a little bit primitive type of nervous system, they have apolar neuron, ठीक है। Let me draw with the blue colour, ठीक है। So they have which type of neuron, they have apolar neuron, ठीक है। एपोलर न्यूरॉन का मतलब ये है कि दे डोंट हैव एक्सॉन, ठीक है। एक्सॉन अगर आप एक नॉर्मल, नर्व का डायग्राम बनाएंगे तो वो कुछ इस तरीके का बनेगा, ठीक है। ये इस तरीके का नर्व का डायग्राम बनता है। इनके पास एक्सॉन वेक्सॉन कुछ नहीं होता, इनके पास सिर्फ और सिर्फ जो है ये वाला पार्ट होता है। इनके पास कोई एक्सॉन, कोई पोलैरिटी, कोई ब्रांच नीचे की ओर बाहर निकलती हुई दिखाई नहीं देती। तो इनके पास होते हैं a polar type of neuron. ये a polar type of neuron क्या करते हैं, ठीक है, मैं पूरा रब करती हूँ बताती हूँ। ये a polar type of neuron क्या करते हैं आपको पता है? ये apolar type of neuron they make the branch, they make what, they make branch और नेट लाइक स्ट्रक्चर। आई बात समझ में? They don't have axon. Axon क्या है? It is the डंडा ऑफ द न्यूरॉन, ठीक है। So they don't have neuron axon but they have neuron, but they don't have polarity, ठीक है। They don't have axon in their neuron but they have neuron which do not have axon and they make the diffuse net like structure. आई बात समझ में? तो इनके पास एक्सॉन वेक्सॉन नहीं है, पर इनके पास जो न्यूरॉन है उसे हम ए पोलर न्यूरॉन के नाम से जानते हैं। ए पोलर न्यूरॉन एक दूसरे के पास आकर नेट जैसा स्ट्रक्चर बना लेते हैं। आई बात समझ में? तो इनके पास most primitive, most simplest type का नर्वस सिस्टम होता है। आई बात मेरी समझ में? इनके पास most primitive, most simplest type का नर्वस सिस्टम होता है, है, है। और इवोल्यूशन कहाँ से स्टार्ट हुआ नर्वस सिस्टम का? Coelenterata से ही स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब समझना, इस तरीके से इनके पूरे शरीर में, ध्यान समझना, इस तरीके से इनके पूरे शरीर में ए पोलर न्यूरॉन का नेटवर्क पाया जाता है, पर ये नेटवर्क इतना टाइट नहीं होता है, ढीला ढीला होता है, ठीक है। So they make the net like structure from the apolar neuron, the apolar neuron जिसमें एक्सॉन नहीं होता, और इस तरीके से पूरे बॉडी में पाए जाते हैं। This is the ring of ganglia where the concentration of apolar polar neuron is very high, ठीक है। So these are the simplest type of nervous system. They have simplest type of nervous system and it is called as radial nervous system. चारों तरफ इसके न्यूरॉन फैले हुए होते हैं। In the form of loose network of the nerve fiber, ठीक है, लूज नेटवर्क में ये ऐसे जाल प्रकार के फैले होते हैं। इनके पास ए पोलर या नो, नॉन पोलर न्यूरॉन होते हैं, ठीक है। सो, आपको ये समझ में आया, नर्वस सिस्टम के बारे में समझ में आया। ये शिप्रा तिवारी कंसेप्ट एसटीसी पॉइंट्स को याद रखना कि कभी कोई पूछे कि where the evolution of nervous system get started, तो आप बोलेंगे Coelenterata. चलो नेक्स्ट पॉइंट आप जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए ध्यान से। इनके जीवन काल में, ठीक है, ध्यान से समझना, इनके जीवन काल में इनकी जीवन की अवस्थाएं दो फेज में पाई जाती हैं।
इनके जीवन काल में इनके जो जीवन होता है उनकी, इनके जीवन काल में दो प्रवस्थाएं होती हैं, दो स्टेजेस होती हैं। पहले स्टेज को हम कहते हैं पॉलिप और दूसरी स्टेज को हम कहते हैं मेड्यूसा। मेरी बात समझे आप? तो इनके जीवन काल में दो फॉर्म्स होते हैं, एक होता है पॉलिप और दूसरा होता है मेड्यूसा। ठीक है, इस तरीके से इन्हें हम डायमॉर्फिक सीलेंट्रेट या डायमॉर्फिक ऑर्गेनिज्म भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इनके जो लाइफ साइकिल होता है, इनके लाइफ साइकिल में दो फॉर्म्स पाए जाते हैं, एक होता है पॉलिप और दूसरा होता है मेड्यूसा। ठीक है, पॉलिप और मेड्यूसा ज़रूरी नहीं है कि दोनों एक सीलेंट्रेट में पाए जाए, हो सकता है कि किसी सीलेंट्रेट में सिर्फ मेड्यूसा पाया जाए और हो सकता है कि किसी सीलेंट्रेट में सिर्फ और सिर्फ पॉलिप पाया जाए। ठीक, या हो सकता है दोनों पाए जाए। ठीक है, तो आप समझना कोई भी सीलेंट्रेट जो है Cnidaria, निडेरियन या तो पॉलिप स्टेज में रह सकता है, या तो सिर्फ मेड्यूसा स्टेज में रह सकता है, या तो दोनों स्टेजेस में रह सकता है। अगर ये दोनों स्टेजेस में रह रहा है तो इसे हम क्या कहते हैं, डायमॉर्फिक। ठीक है, या सीलेंट्रेट को हम डायमॉर्फिक कहते भी हैं क्योंकि दो फॉर्म्स हैं इनके जीवन काल के। ठीक है, इधर पॉलिप और मेड्यूसा। और अगर कोई पॉलिप, ठीक है, दोनों फेजेस शो करता है, अगर कोई पॉलिप दोनों फेजेस शो करता है तो इसे हम कहते हैं अल्टरेशन ऑफ जनरेशन। क्या कहते हैं? अल्टरेशन ऑफ जनरेशन, मतलब एक ही जीवन काल में ये दो रूपों में पाया जा रहा है। आगे बढ़ें, कोई दिक्कत इसमें ना? अच्छा, ये रेस्पिरेशन एक्सक्रीशन पे आ गए ना। बॉडी फॉर्म्स के बारे में हम लोग डील कर ही रहे हैं, तो सबसे पहले हम लोगों को डिटेल में पढ़ना पड़ेगा व्हाट इज द पॉलिप, होता क्या है पॉलिप। ठीक है, पॉलिप को अगर आप देखें तो ये जनरली सिलेंड्रिकल शेप का होता है। देखिए मैं आपको डायग्राम भी यहाँ पे लगाया होगा मैंने। सो अगर आप पॉलिप को देखें तो ये आपको सिलेंड्रिकल शेप का दिखाई देता है, और अगर आप मेड्यूसा को देखेंगे तो ये आपको अम्ब्रेला शेप का दिखाई देता है। तो आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि पॉलिप को उल्टा पलट कर रख दिया गया है? अरे देखो ना, आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि इसको उल्टा पलट कर अपन लोगों ने रख दिया है? ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि इस तरीके से सिलेंड्रिकल फॉर्म में कैसे कौन दिखाई दे रहा है, पॉलिप, और ऐसा उल्टा रख दोगे तो ये हो जाएगा मेड्यूसा, जो कि एक अम्ब्रेला लाइक अपीयरेंस होता है। फिर देखिए इसके बाद पॉलिप जो होते हैं सिलेंड्रिकल शेप के, ये हमने डिस्कस कर लिया। दूसरा, they are mostly sessile but some of them are motile. ठीक है, सेसाइल का मतलब क्या है? सेसाइल का मतलब क्या होता है? आ, कि ये चल फिर नहीं सकते, ये रुके हुए रहते हैं। ठीक है, तो कुछ तो इनमें सेसाइल होते हैं, जबकि जैसे आ, अभी आपको बताऊंगी मैं, ठीक है, पर कुछ जो है वो चल फिर सकते हैं। ठीक है, नाउ ये दे मे बी सॉलिटरी और कॉलोनियल। ठीक है, ये सॉलिटरी हो सकते हैं और कॉलोनियल हो सकते हैं, मतलब ये अकेले भी रह सकते हैं और कॉलोनीज में भी रह सकते हैं।
पर आपको पता है कि इसका सबसे बड़ा जो है कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। पॉलिप जो होते हैं जनरली वो एसेक्सुअल बॉडी है। क्या है वो? एसेक्सुअल बॉडी है, ठीक है। सो इनका लाइफ फेज जो है दो इनका जो लाइफ साइकिल है, या मैं कहूँ कि जो सिलेंट्रेट होते हैं दो रूपों में होते हैं, या तो ये, या तो ये, या तो दोनों, ठीक है। अगर कोई जैसे हाइड्रा, हाइड्रा कभी भी मेड्यूसा फेज पे नहीं जाता, ठीक है। तो अगर मैं बात कर रही हूँ पॉलिप, कोई भी सीलेंट्रेट जिसकी बॉडी है पॉलिप, तो वो क्या करेगा, अपना बड निकालेगा, जमीन में गिरा देगा, जमीन से चिपकेंगे और वो एक नया हाइड्रा बना देगा। तो इसमें आपको जो भी लाइफ, जो भी ऑर्गेनिज्म, जो भी सीलेंट्रेट पॉलिप फेज को फॉलो करते हैं, उन्हें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जरूरत नहीं होती, जबकि मेड्यूसा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। सो अब आगे आइए, तो आपको समझ में आया कि पॉलिप जो होता है सिलेंड्रिकल शेप का है, मोस्टली जो है रुके हुए होते हैं, पर कुछ चल भी सकते हैं, क्योंकि रुके हुए रहेंगे तो आसानी से बड को गिरा सकते हो, बड अटैच होकर दूसरा नया ऑर्गेनिज्म बना सकता है। एग्जाम्पल is hydra and Adamsia, ठीक है। हाइड्रा और एडामशिया ये दोनों ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो पॉलिप फेज को शो करते हैं, ठीक है। नाउ मेड्यूसा, अगर आप पॉलिप को पलट देंगे तो वो अम्ब्रेला लाइक अपीयरेंस आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो अम्ब्रेला जैसा इसका अपीयरेंस होता है, ठीक है। ये फ्री स्विमिंग होते हैं, मतलब आसानी से चल सकते हैं और चलते भी हैं जिस मेथड से, उसका नाम है हाइड्रोप्रोपल्शन। क्या है? हाइड्रोप्रोपल्शन, मतलब इट इज लाइक दैट, ठीक है। आपने हाइड्रोप्रोपल्शन मेथड फिजिक्स में पढ़ा भी होगा, ठीक है। तो ये पानी से प्रोपल करके कूद कूद कर चलते हैं, it is a hydropropulsion method, ठीक है। ये हमेशा अकेले ही रहते हैं। कैसे रहते हैं? अकेले ही रहते हैं, ठीक है। और ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करते हैं, ठीक है, मतलब स्पर्म एंड ओवा फ्यूजन करते हैं। तो मेड्यूसा एक सेक्सुअल फेज है सीलेंट्रेट का और पॉलिप एक एसेक्सुअल फेज है सीलेंट्रेट का, ठीक है। अब पॉलिप, कोई भी ऑर्गेनिज्म पॉलिप कह रहे हो, पॉलिप मतलब एक यंग वन है ना, जैसे मान लो कि ये किसी का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अगर ये हाँ कहाँ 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 हाँ, तो अगर ये किसी का एग्जाम्पल है, ठीक है, तो आप देख रहे हैं where the where it is gone, हाँ कहाँ गए। तो मान लो कि अगर हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, अगर हम लोग बात कर रहे हैं इस एग्जाम्पल की, तो आप क्या देख रहे हैं कि ये एक ऑर्गेनिज्म है और इससे एक बर्ड निकल रही है। तो सीलेंट्रेट में कहीं भी अगर आप पढ़ते हैं जूऑइड, क्या पढ़ते हैं? जूऑइड्स, ठीक है। तो जूऑइड्स का मतलब होता है इनके यंग वंस, ठीक है, या मैं कहूँ ऑर्गेनिज्म। तो ऑर्गेनिज्म या तो पॉलिप हो सकता है या तो मेड्यूसा या तो दोनों। तो इस ऑर्गेनिज्म को हम जूऑइड कहते हैं। क्या कहते हैं? जूऑइड, ये नाम याद रखना, ठीक है। तो example of the medusa is Aurelia और द जेलीफिश, जो कि मैंने एग्जाम्पल लगाया। अब आप हाइड्रा में यहाँ देख रहे हैं क्या, हम हाइड्रा में ये देख रहे हैं कि यहाँ से ऐसा हुआ, ठीक है। इसको आप कहते हैं सोमर सॉल्टिंग मूवमेंट। क्या कहते हैं? सोमर सॉल्टिंग, गुलाटी लगाना, ठीक है। तो इसे आप कहते हैं सोमर सॉल्टिंग मूवमेंट, इसका मतलब गुलाटी लगाना। तो हाइड्रा गुलाटी लगाता है, ऐसा झुका, चिपका, चिपक के सरफेस को छोड़ देगा और छोड़ देगा, फिर उल्टा होगा, फिर ये, ये आप मान लीजिए इसको छोड़ दिया, उल्टा हो गया, फिर ये इधर ऐसा मुड़ेगा, यहाँ से अटैच होगा, फिर सीधा हो जाएगा, ठीक है। तो इसे आप कहते हैं गुलाटी लगाना। और ये है hydro propulsion method of the jelly fish. आई बात समझ में? अब आगे बात करते हैं हम लोग, देखिए, हाँ, तो बॉडी फॉर्म्स में जो है ध्यान समझिए, if both forms in present in the life cycle, ठीक है, it is a Shipra Tiwari concept, ठीक है। अगर एक ही लाइफ साइकिल में दोनों फॉर्म्स प्रेजेंट हो, जैसे कि पॉलिप और मेड्यूसा दोनों, तो इसे आप कहते हैं अल्टरेशन ऑफ जनरेशन और मेटाजेनेसिस, ठीक है। अल्टरेशन मतलब जनरेशन अल्टर हो गई ना, पॉलिप से मेड्यूसा, मेड्यूसा से पॉलिप, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे जनरेशन अल्टर होती है, जो कि मैं आपको अभी बताऊंगी भी, देखिए तो आ, कैसे होती है अंतर, ध्यान से देखिए। यहाँ पर पॉलिप जो होता है वो एसेक्सुअली मेड्यूसा प्रोड्यूस करता है और मेड्यूसा सेक्सुअली पॉलिप प्रोड्यूस करता है, अभी आपको बता रही हूँ, ठीक है। ऐसा एग्जाम्पल जिसमें दोनों पाए जाते हैं वो है ओबेलिया। क्या है वो? ओबेलिया, ठीक है। तो पॉलिप और मेड्यूसा दोनों जो हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? पॉलिप और मेड्यूसा ओबेलिया में पाए जाते हैं। मेड्यूसा किस में पाया जाता है? यूरेलिया में पाया जाता है, ठीक है। और पॉलिप किस में पाया जाता है? सिर्फ एडेम्शिया और हाइड्रा में पाया जाता है। इसका ये बहुत ही बेहतरीन डायग्राम है जिसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे आपको पढ़ा रही हूँ। तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, तो मैंने आपको बताया कि this is the polyp phase, this is the medusa phase. ये डायमुशिया का एग्जाम्पल है और वो यूरेलिया का एग्जाम्पल है। तो आप इसको जस्ट उल्टा कर दोगे तो मेड्यूसा हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, तो मैंने आपको क्या बताया था, ओबेलिया एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों में पाए जाते हैं और इनको ही आप कहते हैं अल्टर अल्टरेशन ऑफ जनरेशन। अभी मैं इसका लाइफ साइकिल बता रही हूँ, ठीक है। देखो नाउ नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं सेंसरी सेल के बारे में। सेंसरी सेल जो होती है उसे हम स्टैटोसिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टैटोसिस्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। स्टैटो स्टैटोसिस्ट जो होते हैं जनरली कौन से फेज में पाए जाते हैं? ये मेड्यूसा फेज में पाए जाते हैं। और स्टैटोसिस्ट मेड्यूसा कौन से, किसके मेड्यूसा में पाए जाते हैं? ओबेलिया। ओबेलिया एक एग्जाम्पल है जिसमें पाए जाते हैं। ये इनका सेंसरी और बैलेंसिंग ऑर्गन है जिससे इनको ये पता चलता है कि इस जगह पे जाना है और इस जगह पर नहीं जाना है। आई बात समझ में? तो सेंसरी सेल या स्टैटोसिस्ट का मतलब ये होता है कि इनको पता चलना चाहिए कि इनका जो शिकारी है वो आ गया है, खिसक लो यहाँ से पतली गली से, क्योंकि अगर नहीं खिसके तो घपके जाओगे, ठीक है। सो स्टैटोसिस्ट किसमें पाया जाता है? Medusa of the Obelia. Now tentaculocyte भी इसको कहते हैं। टेंटिकुलोसाइट भी एक सेंसरी ऑर्गन ही होता है जो कि यूरेलिया में पाया जाता है, जिसको आप जेलीफिश भी कहते हैं। तो अगर आप ये सोचते हैं कि Coelenterata को वही दुख दर्द सम्मान अपमान की फिक्र है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बस वो अपना बचाव करने के लिए उस जगह पर चले जाते हैं। दूसरी बात यह कि स्टैटोसिस्ट और भी क्यों बैलेंस करना है कि भैया इनको किसी भी चीज को खाना है तो पहले पता तो चलना चाहिए कि इनको खाना क्या है। जब इनको पता ही नहीं है तो ये कैसे करेंगे काम बच्चों, ठीक है। नाउ रिप्रोडक्शन की बात करेंगे हम लोग अब। इनके रिप्रोडक्शन मैंने आपको बताया, रिप्रोडक्शन में ये लोग कैसे होते हैं, ये लोग यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं और बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं, ठीक है। अब मेरी बात को समझना, ठीक है। एनवायरनमेंट में जो हर्माफ्रोडाइट ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जिनमें मेल और फीमेल एक ही में पाए जाते हैं, हो सकता है कि वो अंदर ही अंदर रिप्रोडक्शन कर ले, पर जो प्रकृति होती है वो इनका रिप्रोडक्शन ऐसा डिजाइन करती है कि जिनके में मेल और फीमेल भले ही एक में हो, पर हमेशा वो अपने ही जैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ रिप्रोड्यूस करते हैं, भले ही दोनों सेक्स एक ही बॉडी में क्यों ना हो, ठीक है। आई बात समझ में? सो ये यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं विच इज अ डायोसियस, मतलब मेल और फीमेल अलग अलग हो सकते हैं, और बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं जिसमें मेल और फीमेल एक जैसे हो सक एक में हो सकते हैं। ये प्रोटोडेंड्रस होते हैं, मतलब मेल जो है वो पहले डेवलप होता है, मेल फर्स्ट डेवलप होता है और उसके बाद फीमेल बाद में डेवलप होती है, ठीक है। एसेक्सुअल फेज जो है वो जनरली कौन शो करता है? एसेक्सुअल फेज बेहतरीन एग्जाम्पल है हाइड्रा का। आपने हाइड्रा का एग्जाम्पल जब से आपने प्लस टू वाले जो होंगे वो देख रहे होंगे, इवन आपने नाइन टेंथ में भी पढ़ा होगा कि hydra is the best example of the budding. तो हाइड्रा कौन से फेज में रहता है अपने जीवन काल में? हमेशा पॉलिप फेज में रहता है, ठीक है। सेक्सुअल फेज ये कैसे करते हैं? By the fusion of gamete, ठीक है। कैसे करेंगे वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। फर्टिलाइजेशन इनका एक्सटर्नल और इंटरनल हो सकता है। इंटरनल कैसे होगा मुझे बताइए? इंटरनल ऐसे होगा कि अगर कोई सीलेंट्रेट जिसमें मेल और फीमेल एक ही में पाए जा रहे हैं, अगर वो अपने बॉडी के अंदर ही फर्टिलाइज कर ले तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन। पर अगर कोई सीलेंट्रेट अपना एक सीलेंट्रेट अपना स्पर्म रिलीज कर रहा है, एक सीलेंट्रेट अपना ओवा रिलीज कर रहा है और फिर वो दोनों पास पास आके जो है फर्टिलाइज करें तो इट इज एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. और जितने भी ऐसे ऑर्गेनिज्म जो पानी में रहते हैं वो जनरली एक्सटर्नल रिप्रोडक्शन या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन शो करते हैं। इनका डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों हो सकता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब लार्वा की फेज होगी और डायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब लार्वा की फेज नहीं होगी, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट देखिए।
लार्वा का एग्जाम्पल हालांकि आता नहीं है, पर अगर आ गया तो फिर आप दिक्कत में फंस जाएंगे, ठीक है। लार्वा ऑफ ओबेलिया का होता है प्लेन्यूला, और जिसमें भी मैं लार्वा आपको बता रही हूँ वो चीज आपने याद रखनी है कि लार्वा जो है वो जो भी जिन भी सिलेंट्रेट में लार्वा बनेगा मतलब इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, ठीक है। Larva of Obelia is the ephyra, so planula and ephyra is the larva. Now in the cnidocyte, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, इन द नीडोसाइट जिसे आप स्टिंगिंग सेल्स भी कहते हैं, उनके पास एक ऑर्गेनल होता है जिसे आप कहते हैं निमेटोसिस्ट। अब अगर मैं पीछे स्लाइड में जाऊं तो थोड़ा सा आपको समझा भी पाऊंगी, ध्यान से समझिए, ये एसटीसी एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं जो कि कंसेप्ट को और ज्यादा क्लियर कर देंगे। अब आप ध्यान से देखेंगे कि ये जो आपको this is the cnidocyte cell, ये पूरी क्या है, नीडोसाइट सेल, ठीक है। और ये क्या है आपका अंदर वाला जो पार्ट है, इसको आप कहते हैं निमेटोसिस्ट। क्या कहते हैं बच्चों, निमेटोसिस्ट, ओके। तो नीडोसाइट सेल के अंदर निमेटोसिस्ट पाया जाता है, ये चीज याद रखिएगा। तो क्या पाया जाता है, निमेटोसिस्ट पाया जाता है नीडोसाइट सेल के अंदर। कोई दिक्कत परेशानी इसमें नहीं होनी चाहिए। अब आप क्या देख रहे हैं, निमेटोसिस्ट जो है वो एक थ्रेड लाइक अरेंजमेंट से बंधा हुआ है, मतलब अभी वो बाहर नहीं आ सकता है, अभी वो अंदर है। निमेटोसिस्ट के अंदर होता क्या, हाइप्नोटॉक्सिक होता है जिसमें फिनॉल, जो कि एक वेनम लाइक होता है, जिसमें फिनॉल का मिक्सचर होता है, ठीक है। नाउ अब मेरी बात को ध्यान से समझेंगे कि ये होते हैं इनके पास finger like projection in cnidocyte cell के ऊपर। तो जैसे ही इनको ये लग समझ में आ जाता है कि भैया ऐसा है कि शिकार आ गया है, तो ये क्या करते हैं बताइए मुझे, ये क्या करते हैं, इसको अटैक करते हैं, ठीक है। ये जो है इसको ये बताते हैं, खट से ऐसे टच करते हैं तो इसका जितना भी अंदर का मटेरियल है वो सब हाइपनोटॉक्सिन लेकर बाहर निकल जाता है। और ये जो थ्रेड है बार बार इज तलवार लाइक स्ट्रक्चर जिसके ऊपर ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जुड़ा हुआ है। अब ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो शिकार के अंदर घुस जाएगा और उसे बेहोश कर देगा। फिर से समझे मेरी बात को, नीडोसाइट सेल के अंदर एक ऑर्गेनल होता है जिसे आप कहते हैं निमेटोसिस्ट। निमेटोसिस्ट के अंदर थ्रेड होता है जिसके अंदर टॉक्सिन्स वगैरह भरे हुए रहते हैं। निमेटोसिस्ट जो होता है वो अभी अंदर है, सेल के अंदर है, अभी वो बाहर नहीं आया है। ये आपको एक हेयर लाइक प्रोजेक्शन दिख रहा है, जैसे ही शिकार आता है वैसे ही एक्टिव हो जाते हैं। ये इसको खट से क्या करते हैं, ओपन करके बाहर ला देते हैं, थ्रेड बाहर आ जाता है टॉक्सिन लेकर और वो शिकार के अंदर घुस जाता है और फिर उसे बेहोश कर देता है। So it is the little bit action of the stinging cell जो मैंने आपको बताया कि थ्रेड से घुसड़ जाता है जो बेहोश कर देता है और फिर वो उसे खा जाता है टेंटिकल से पकड़कर, ठीक है। So this is the polyp of the Adamsia and this is the polyp of jellyfish, okay. Now ये हो गया। अच्छा, अब अपन बात करते हैं पॉलिप और मेड्यूसा का आ, किस तरीके से एक लाइफ साइकिल है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। पॉलिप और मेड्यूसा जो है, आपने किसका एग्जाम्पल पढ़ा था, आपने एग्जाम्पल पढ़ा था ओबेलिया वगैरह का, ठीक है, ठीक है, जिसमें दोनों फर्टिलाइजेशन फेज पाई जाती हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, अब देखिए ध्यान से कि ये क्या है, आपका पॉलिप है, ठीक है। पॉलिप फेस कैसा होता है, वास शेप का सिलेंड्रिकल होता है। ये इसका माउथ होता है क्योंकि ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान है, इनके में एनस नहीं पाया जाता है। ये इनके टेंटिकल होते हैं, ये इनकी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी है, ठीक है। और उसके बाद ये इनका सेंटर पार्ट है विच इज द मीजोग्लिया, ठीक है। अब क्या हुआ, इनने बडिंग के माध्यम से इन्होंने जो दूसरी फेज बनाई, हमेशा पॉलिप मेड्यूसा अगर किसी भी लाइफ साइकिल में किसी भी आ, क्या कहूँ मैं सिलेंट्रेट में जिसमें दोनों लाइफ साइकिल पाए जाते हैं, मतलब पॉलिप भी और मेड्यूसा भी, तो पॉलिप मेड्यूसा को एसेक्सुअली प्रोड्यूस करता है और मेड्यूसा पॉलिप को सेक्सुअली प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो पॉलिप जो है बड करके अपना एक पार्ट नीचे गिराया, पर अब वो अभी वो क्या था, मेड्यूसा। अब समझना मेरी बात को, मेड्यूसा अभी यहाँ पे माउथ ऐसा है ना, पर अगर आप इसको पलट देंगे तो माउथ कहाँ पर आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है, ओके। और ये हो गई आपकी मीजोग्लिया, ये हो गई आपकी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, आपने इसको ऐसा कर दिया ना, ठीक है। अब देखो मेड्यूसा के अंदर क्या बनते हैं, मेड्यूसा के अंदर एग और स्पर्म दोनों बनते हैं क्योंकि ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं। पर मान लीजिए कि मेड्यूसा ने यहाँ पर क्या निकाला, एग, और स्पर्म किससे आया, दूसरे मेड्यूसा फॉर्म से आया। इंटरनली भी हो सकता है, पर नॉर्मली भले ही दोनों एक ही बॉडी में दोनों एग और स्पर्म क्यों ना बने, पर फिर भी स्पर्म जो है वो बाहर से ही फर्टिलाइज होने आता है, ठीक है। सो, वो भी मेड्यूसा का ही, किसी और स्पीशीज के मेड्यूसा का नहीं, ठीक है। सो, मान लीजिए कि इनने एग प्रोड्यूस किया और यहाँ से स्पर्म आया, दोनों फर्टिलाइज हुए, फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट हुआ, जाइगोट के बाद सेल डिवीजन हुआ, सेल डिवीजन के बाद लार्वा बना प्लेन्यूला। अब मुझे बताओ कि प्लेन्यूला लार्वा हम लोगों ने किसका पढ़ा था, ओबेलिया। और मैंने अभी आपको बताया था ना कि ओबेलिया में दोनों लाइफ साइकिल पाए जाते हैं, मेड्यूसा और पॉलिप दोनों। तो उसके बाद लार्वा बना, लार्वा नीचे सेटल हो गया और वो जर्मिनेट हुआ as a form of polyp. तो आपने क्या देखा कि मेड्यूसा से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होकर जर्मिनेट हुआ पॉलिप, और जर्मिनेशन के बाद पॉलिप बना, पॉलिप ने बड बनाया, बड नीचे गिरा और वो मेड्यूसा में कन्वर्ट हो गया। तो जब ऐसी लाइफ साइकिल दिखे, so this is the asexual phase, this is what asexual phase, जहां पर कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, and this is the sexual phase जहां पर फर्टिलाइजेशन हो रहा है। तो ऐसे सिलेंट्रेट जिसमें सेक्सुअल, एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों रिप्रोडक्शन पाए जाते हैं, या मैं कहूं कि एक ही जीवन काल में दो प्रवस्थाएं पाई जाती हैं, one is the polyp and second is the medusa. इसे आप कहते हैं मेटाजेनेसिस या अल्टरेशन ऑफ जनरेशन। आई बात समझ में? कोई दिक्कत परेशानी? ठीक है, इसमें कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। So what we have learned in this lecture बच्चों, हमने क्या सीखा इस लेक्चर में? हमने सीखा some general characteristics of the Coelenterata, जिसमें मैंने आपको बताया कि बॉडी प्लान में एनस नहीं है, सिर्फ माउथ है, डाइजेस्टिव सिस्टम इस वजह से इनकम्प्लीट है, इनका डाइजेशन इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर दोनों होता है। पहले एक्स्ट्रा सेलुलर होता है जिसमें कोई भी चीज़ पहले चर्न होती है, चर्न होने के बाद वो जाती है सेल्स के अंदर, इन द फूड वैक्यूल। इनके पास कभी भी ये स्टार्च डाइजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि इनके पास एमाइलेज नहीं होता। फिर मैंने आपको मैकेनिज्म समझाया, फिर मैंने आपको बताया कि इनके पास कोई भी स्पेशल रेस्पिरेटरी और एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं होते हैं, ये हमेशा पानी में रहते हैं, इसलिए ये अमोनिया को निकाल सकते हैं। अमोनिया एक टॉक्सिक मटेरियल है जिसे निकालने के लिए पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। नर्वस सिस्टम का इवोल्यूशन पहले, सबसे पहले कहाँ से शुरू हुआ? सबसे पहले Coelenterata से शुरू हुआ। इनके पास जो नर्व पाए जाते हैं उसमें कोई एक्सॉन वगैरह नहीं होते। एक्सॉन का मतलब होता है अगर ब्रांच निकली है ना किसी, जैसे मान लीजिए कि ये साइटॉन है, उसका सेल का बॉडी पार्ट सर है, सर से क्या निकलता है नर्व के? एक्सॉन निकलता है। अब एक्सॉन नहीं है तो पोलैरिटी नहीं, पोलैरिटी का मतलब ब्रांच ही नहीं निकल रही है, ठीक है। तो इनके पास कोई पोलैरिटी वाले न्यूरॉन नहीं होते, इनके पास ए पोलर न्यूरॉन होते हैं और ए पोलर न्यूरॉन में बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं और सारे ए पोलर न्यूरॉन एक दूसरे से जुड़कर एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं या एक डिफ्यूज स्ट्रक्चर बना लेते हैं और पूरे बॉडी में पाए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि सबसे पहले Coelenterata में, या अगर आपसे कभी कोई पूछे कि सबसे पहले आ, क्या कहते हैं अपना नर्वस सिस्टम का इवोल्यूशन कैसे शुरू हुआ, तो आप क्या बोलोगे मेरे प्यारे बच्चों? आप बोलोगे Coelenterata से, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया कि ये अपने जीवन काल में दो रूपों में पाए जा सकते हैं। ओबेलिया एक बेस्ट एग्जाम्पल है जिसमें वो एक ही जीवन काल में दोनों रूपों में पाया जा सकता है, एक है पॉलिप, दूसरा है मेड्यूसा। पर बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जैसे कि हाइड्रा, वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिप फॉर्म में रहता है, और यूरेलिया जो कि सिर्फ और सिर्फ मेड्यूसा फॉर्म में रहता है। पॉलिप क्या होता है? ये सिलेंड्रिकल शेप का होता है, ये अटैच रहता है, ये मूव ज़्यादा नहीं कर सकता, अकेले रह सकता है या कॉलोनियल रह सकता है। जैसे कि हाइड्रा जो है ये हमेशा अकेले ही रहता है, ठीक है। आई बात समझ में? जबकि फाइसेलिया जो होता है, Physalia is example of Coelenterata collectively, ठीक है। उसके बाद ये एसेक्सुअल फेज शुरू करते, शो करते हैं, ठीक है, ओके। हाइड्रा और एडेम्शिया, ओके। Now medusa जो होता है ये अम्ब्रेला लाइक होता है, फ्री स्विमिंग होता है और ये हमेशा सॉलिटरी रहते हैं, सेक्सुअल फेज शो करते हैं। Example is jellyfish, okay. So this is Adamsia and this is the jellyfish Aurelia, okay. Now मैंने आपको बताया अल्टरेशन ऑफ जनरेशन के बारे में, जिसमें मैंने आपको बताया ओबेलिया, ठीक है। ओबेलिया जो होते हैं ना बच्चों, ये सेसाइल होते हैं। क्या होते हैं? सेसाइल होते हैं। सेसाइल का मतलब क्या होता है? लोकोमोशन ज़्यादा नहीं करते या किसी चीज़ से अटैच रहते हैं। तो आपने क्या देखा कि ओबेलिया एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों पाए जाते हैं। पॉलिप बड प्रोड्यूस करता है जो जमीन में गिरती है और अटैच होकर मेड्यूसा में कन्वर्ट हो जाती है, तो अटैच हुई ना, that is why it is called as sessile. फिर मेड्यूसा ने स्पर्म एंड ओवा को फर्टिलाइज किया, लार्वा बनाया, लार्वा जमीन में गिरा और अटैच हुआ, जमीन मतलब समंदर की जमीन में गिरा और अटैच हुआ और फिर उसने पॉलिप बनाया, ठीक है। तो अटैचमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर मैंने आपको सेंसरी सेल के बारे में बताया, जिसमें मैंने आपको स्टेटोसिस्ट बताया। स्टेटोसिस्ट किसमें पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं ओबेलिया की मेड्यूसा में, ठीक है। और आपके टेंटिकुलोसाइट जो होते हैं ये किसमें पाए जाते हैं? It is present into the Aurelia, okay, jellyfish जिसे आप कहते हैं।
रिप्रोडक्शन अगर मैं बात करूँ तो रिप्रोडक्शन इनका एसेक्सुअल मतलब यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल दोनों हो सकता है, मतलब कि सेक्सेस सेपरेट हो सकते हैं और सेक्सेस एक जैसे भी पाए जा सकते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मैंने आपको बताया कि it is a fusion of gamete, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मैंने आपको बताया budding. Best example is what? Hydra, ठीक है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों हो सकता है, मतलब आपने मेड्यूसा स्टेज में देखा कि एक मेड्यूसा ओवा प्रोड्यूस करके बाहर निकाला और दूसरे का मेड्यूसा स्पर्म कर प्रोड्यूस करके बाहर निकाला, दोनों फर्टिलाइज हो गए। अगर एक ही बॉडी में हो जाए तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन जो कि थोड़ा कम होता है। डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों हो सकता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट में मैंने लार्वा के नाम बताया, प्लेन्यूला और इफाइरा, और फिर मैंने आपको बताया life cycle. So this is all about the general characteristics of the Coelenterata. I hope you learned and enjoyed the video. I know this is very long, not so much long video, इतना तो आप अफोर्ड कर ही सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉलिप और मेड्यूसा नीट में आता है, नर्वस सिस्टम नीट में आता है इसका, क्योंकि ये इनके कैरेक्टरिस्टिक्स है। स्टिंगिंग सेल्स आती हैं, तो ये आपने याद रखना है कौन कौन से polyp medusa stage, stinging cells, coelenteron cavity और आपका दिस नर्वस सिस्टम। ये चार पॉइंट जो हैं ये Coelenterata के मह-, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट माने जाते हैं। So I hope you learn and enjoyed the video. See you in the next class. Next class में मैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में बात करूंगी। वीडियो छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर आपने छोड़ा then it the work will pile on, और पाइल ऑन, ऑन होने के बाद साफ कर पाना इज वेरी डिफिकल्ट। आज भी लोग रोता है कि क्लासिफिकेशन हमको नहीं आता, कारण ये है कि जिस समय पढ़ाया गया उस समय अपन लोगों ने नहीं पढ़ा। तो पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पढ़ेंगे तभी तो बढ़ेंगे। सो घर पे रहिए, सेफ रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much.